गुड मॉनिंग फ्रेंड्स आप सबका बहुत स्वागत है सुलंकिस गार्डन में तो फ्रेंड्स ये देखिए पैंसी के प्लांट और ये विंटर प्लांट है जैसे कि अब सब जानते हैं और फ्रेंड्स ये मैंने सेड्लिंग से लगाए हैं देखिए इनमें फूल आने फ्रेंड्स आएगा वैसे मेरे पास अभी एक कलर ये है और एक इसमें परपल और वाइट है उसके फूल आयते पर बारिश में जड़ गए हैं तो फ्रेंड्स ये विंटर का प्लांट है इसकी केर करनी बहुत ही असान है मैं आपको बता दूं कि इसको विंटर में लगाते हैं तो इसमें जड़ा पानी देने की जरूरत नहीं होती है इसमें आप खाद का पानी किचन वेस्ट का फर्टिलाइजर कुछ भी डाल देंगे तो इसमें फूल बहुत सारे आएंगे बिल्कुल आपका ये प्लांट भर जाएगा अब रही फ्रेंड्स इसको पॉट में त जैसे आपको बता दी इसको डिरेक्ट दूप में भी रखने की जूरत नहीं होती क्योंकि जब ये विंटर का ही प्लांट है तो इसमें जितनी थोड़ी बहुत दूप आएगी वो इसके लिए काफी रहती है बस ये दियान दीजी कि ज़्यादा बारिश हो जाए जैसे काफी प्लांट है और ये देखिए नए नए ग्रोथ होती जा रही है ये सारे मैंने से लगा रखें और इनमें भी फूल आएंगे जो अलग कलर की उसकी वीडियो शेयर करूंगी जैसे मैंने आपको बता दिया कि पानी खाद और सूरज की बता दी अफ्रेंट्स ये प्ला खा दे दीजिए चार पास दिन में पानी दे दीजिए आप खुद देखेंगे कि आपको कितने प्यारे प्यारे फूल मिलेंगे और कितनी ज्यादा मात्रा में बस जब ये आपको फूल ये जैसे खराब हो गया है तो इसकी पिंचिंग कर दीजिए क्योंकि अगर आप इसक सुन्दर लगेगा तो friends comments box में मुझे जरूर बताईएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसे लगी पसंद आये तो please like कीजिए share कीजिए और subscribe कीजिए thank you friends